Welcome to current by Shri. आज 8 मार्च 2024 और आज के डेट में मैं आप लोगों के एग्जाम को देखते हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर के आई हूँ। यदि आपको ये वीडियो अच्छा और इंपॉर्टेंट लगे तो आप इस चैनल को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को सबसे पहले मिल सके। Thank you. आज का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रही हूँ। तो आज का पहला क्वेश्चन है, मार्च 2024 में किस राज्य ने विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना शुरू की है? तो इसका आंसर हो जाएगा झारखंड। झारखंड का कैपिटल रांची हो जाएगा। सीएम चंपई सोरेन और governor CP Radhakrishnan. PM Modi ji ने दस हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन देवघर में किया। और इसके बाद में भारत का सबसे बड़ा हाई कोर्ट झारखंड में बना। पीएम मोदी जी ने झारखंड में सिंदरी फर्टिलाइजर प्लांट का उद्घाटन भी किया है। इसके बाद विधवा पुनर्विवाह जो है ये इसमें क्या मतलब इसका उद्देश्य है, तो इसका ये होगा इसमें कि विधवाओं को पुनर्विवाह करने के लिए प्रोत्साहन राशि के रूप में दो लाख रुपए आवंटित किए जाएंगे, जो कि झारखंड सरकार इस द्वारा किया जाएगा। इसके बाद में हाल ही में दूसरा क्वेश्चन है कि हाल ही में पीएम मोदी जी ने भारत की पहली अंडर वाटर सेवा का उद्घाटन कहाँ पे किया है? तो जगह आंसर पश्चिम बंगाल में। हावड़ा मेट्रो स्टेशन भारत का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन है और स्टेशन है, यह सतह से 33 मीटर नीचे है। इसके बाद गया जो तीसरा क्वेश्चन है आपके सामने वो है कि हाल ही में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा जेफ बेजोस। जो जेफ बेजोस हैं वे अमेज़ॉन के मालिक हैं, जो कि अमेज़ॉन दुनिया की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है और ये 200 बिलियन डॉलर इनकी संपत्ति है। इसके बाद सेकेंड पे बात करूं तो एलोन मस्क हो जाएंगे, जो कि टेस्ला के मालिक हैं, स्पेस एक्स की कंपनी भी इन्हीं की है और ट्विटर के भी ये अधिग्रहण कर लिए हैं। और ये जो जेफ बेजोस हैं वे फर्स्ट नंबर पे 200 बिलियन डॉलर की संपत्ति है और जो क्या बोलते हैं एलोन मस्क हैं तो इनकी संपत्ति जो है 198 बिलियन डॉलर है। इसके बाद थर्ड नंबर पे बोले तो बर्नार्ड अर्नाल्ड हैं, इनका जो संपत्ति है वे 197 बिलियन डॉलर है। और इसके बाद चौथे नंबर पे हैं मार्क जुकरबर्ग, जो कि इनकी संपत्ति है 179 अरब डॉलर। इस ये जो मार्क जुकरबर्ग हैं वे फेसबुक के संस्थापक हैं।
इसके बाद जो मुकेश अंबानी जी हैं, ये दुनिया के टॉप टेन में शामिल हैं। ये हर साल मतलब टॉप टेन में ही आते हैं मैक्सिमम और ये रिलायंस इंडिया लिमिटेड के मालिक हैं। इसके बाद में गाइस जो चौथा क्वेश्चन है कि वह हाल ही में भारत का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र कहाँ उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा बिहार। और इसके बाद जो सीएम नीतीश कुमार जी हैं, ये 4 मार्च 2024 को भारत और एशिया के पहले राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र एनडीआरसी का उद्घाटन किए। इसके बाद में जो इसका उद्देश्य क्या है, ये जो राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का जो उद्घाटन किया गया है तो इसका उद्देश्य क्या है कि गंगा डॉल्फिन का व्यापक अध्ययन करने में वैज्ञानिकों और शोधकर्ताओं का सहायता करना। और इसके बाद में गंगा की डॉल्फिन भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। और जो डॉल्फिन है, इसका वैज्ञानिक नाम क्या होगा? तो डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा प्लेटानेस्टा गैंगेटिका। यह है, यह दृष्टिहीन जलीय मांसाहारी जीव है। इसके बाद में पांचवा क्वेश्चन है कि हाल ही में इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना किसने शुरू की है? तो इसका आंसर होगा हिमाचल प्रदेश ने। और इसके बाद हिमाचल प्रदेश का उद्देश्य क्या होगा? इसका उद्देश्य होगा कि इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान जो निधि योजना खोला गया है तो इसका उद्देश्य ये है कि इस योजना के तहत राज्य सरकार अगले वित्त वर्ष से 18 से 60 वर्ष की आयु वर्ग की महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये प्रतिमाह देगी। और इसका जो खर्च होगा, इस योजना पे जो खर्च हुआ है, वे सालाना 800 करोड़ रुपए का खर्च होगा। इसके बाद गाइस जानकारी के लिए मैं बता दूँ आपको कि हिमाचल प्रदेश का कैपिटल शिमला हो जाएगा और इसके जो हिमाचल प्रदेश है, इसके दो कैपिटल हैं, समर शिमला और विंटर धर्मशाला। और सीएम सुखविंदर सिंह और सुख और गवर्नर कौन है? तो शिव प्रताप शुक्ला। इसके बाद मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना दिल्ली, जैसे कि यहाँ पे जो हिमाचल प्रदेश ने ये जो स्कीम चालू किया है कि महिलाओं को 1200 प्रति माह दिए जाएँगे, उसी तरह और भी स्टेट ये स्कीम चालू कर दिए हैं पहले से ही। जैसे कि मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना दिल्ली में चला गया, इसमें क्या है कि 18 प्लस महिलाओं को मतलब 18 प्लस अठारह से ज़्यादा एज की जो महिलाएँ हैं, जो 18 से ऊपर हैं, जो 18 ईयर्स से ऊपर जो महिलाएँ हैं, उनको हर महीने एक हज़ार रुपये देगी दिल्ली सरकार। और इसके बाद में लाडली लक्ष्मी योजना एमपी में चलाया गया है, जो कि हर महीने एक हज़ार देगी और फिर इसको बढ़ा के साढ़े बारह सौ रुपये देगी। इसके बाद में महतारी वंदना योजना छत्तीसगढ़ में चल रहा है, जो कि हर महीने एक हज़ार रुपये महिलाओं को देगी प्रति माह।
इसके बाद में हिमाचल प्रदेश में जो है दर्रा है, मेन दर्रा इसमें तीन है, शिपकिला दर्रा, रोहतांग दर्रा और बड़ा लाचला दर्रा। इसके बाद में छठा क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने माई युवा योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो हो जाएगा यूपी। इसके बाद में यूपी सरकार ने युवाओं में उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए उद्योग और सर्विस सेक्टर की परियोजनाओं के लिए पाँच लाख तक का ब्याज लोन मुफ्त दिया जाएगा, मुफ्त दिया जाएगा। इसके बाद में जो सातवां क्वेश्चन है कि हाल ही में डाक पत्र से मतदान करने की सुविधा के लिए चुनाव आयोग के चुनाव आयोग के द्वारा कितनी आयु निर्धारित की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा 85 इयर्स। इसमें क्या होगा कि जो 85 इयर्स के या इससे ऊपर के जो जो लोग हैं, जैसे मतदान केंद्र पे अगर नहीं पहुंच पाते हैं तो उनके लिए ये व्यवस्था किया गया है कि मतदान केंद्र पर जाने की ज़रूरत नहीं होगी, वे घर पर ही पोस्टल बैटल में पोस्टल बैटल में वोट डाल सकते हैं। Electro electronically transmitted posted ballot system कहते हैं इसको। इसके बाद में ई सी आई जो है, ई सी आई का जो स्थापना हुआ था 25 जनवरी 1950 में हुआ था। इलेक्शन कमीशन जो है वो 25 जनवरी 1950 में इसका स्थापना हुआ था। इसके बाद में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है इस ये किस अनुच्छेद में मतलब आता है, संविधान के किस अनुच्छेद में आता है? तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ये अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस में आता है। और इसके सी ई सी जो है राजीव कुमार हो जाएंगे पच्चीसवें नंबर पे हैं। और इसके बाद इसके टू और टू ई सी हैं अनूप कुमार पांडे जी हैं और अरुण गोयल। इसके बाद आठवां क्वेश्चन हो जाएगा कि हाल ही में अमेरिका अमेरिकी गोल्फ एसोसिएशन के सर्वोच्च सम्मान बॉब जॉन्स पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो हो जाएगा टाइगर वुड्स को। हाल ही में दूसरा नवा क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसानों के निजी ट्यूबवेल का बिजली बिल का माफ किया है? तो हो जाएगा यूपी। और इसके बाद जो दसवां क्वेश्चन है कि वे है कि हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री निकोलाई डेनक्योव ने इस्तीफा दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा बुल्गारिया का। बुल्गारिया का कैपिटल हो जाएगा सोफिया, गवर्नर लेव। और प्रेजेंट प्रेसिडेंट कौन हो जाएंगे प्रेजेंट टाइम पे? तो रुमेन राडव। इसके बाद में गाइज आज का जो टेन क्वेश्चन था वो कंप्लीट हो चुका है। और टेन क्वेश्चन कंप्लीट होने के बाद में मैं आपसे जीके का एक क्वेश्चन पूछती हूँ जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होता है।
तो आज का जो क्वेश्चन है वे है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है और कल का जो क्वेश्चन है उसका आंसर मैं बताती हूँ। प्रथम भारतीय रंगीन फिल्म कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा किशन कन्हैया। और इसके बाद में गाइज आज का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था वो मैंने कंप्लीट कर दिया है। अगर आपसे रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को पहुंच सके। Thank you, जय हिंद।